अज़िए नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विने तिवारी और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल विने तिवारी व्लॉग्स तो दोस्तो आज हम हैं विश्ण सरकार के रसोय में जिसकी नीव हमारे एक में मनोसर ने रखी है तो जानते हैं मनोसर के हर संड़े का दिल चरिया प्रत्येक रविवार की सुभा मनोसर अपने घर से निकलते हैं देवासना का इस दित मंडी के लिए ताकि वहाँ सुभे सुभे जाकर ताजी एवं घरी सबजिया ला पाएं लगब 20-25 मिनट में हम घर से मंडी पहुशते हैं मंडी पहुशते ही हम देखते हैं अपने वहाँ के लिए उचित पार्की एरिया जहां अपना वहाँ लगा सके और आराम से अपनी सबजिया ले सके सबजी लेने को तो हम केसी भी सबजिया ले सकते हैं परन्तु हम सरे वही सब्जिया लेते हैं जो एक्दी को एक पोस्तिक और एक हेल्दी भूजन दे सके। इसके लिए कई बार को कांटों तक मंट्यों में कुपना पड़ता है। हर एक सब्जी वालेकों पास जाकर चाचनी होती है सब्जी। क्योंकि वा सब्जी पोस्तिक येवं हेल्दी है कि नहीं अकर वह हेल्दी नहीं होती तो हम उसे वही छोड़ देते हैं। क्योंकि पास्कांचा थे लगए सब्जियों का परिक्षण करने के लिए उने कई बार जाचा जाता है अगर तब भी हमें हो सब्जी पसंद नहीं आती है तो इस हालत में हुआ सब्जी वहीं कि वहीं रख देते हैं क्योंकि सब्सक्राइब के लिए बहुत जरूरी हो क्या आल आपको ही सब्सक्राइब क्या बिच रहे आप कितरो किलो मास्क तो नहीं पेंद रहे आप मुस्त जोक बर या हस्वेयल कठ हस हाथ बंडी के लोग उवे साथ थ्ट तोड़ी धिटली करने के बाद और अपनी परियाप्त सब्जी होने के बाद हम अपने घर की ओर बढ़ते हैं तब ही हमको ये भाई बोलते हैं लगबग दो से ड़ाई घंटे की शॉपिंग के बाद हम अपनी सब्जिया वहान में रखते हैं घर आते ही सरसारी सब्जियों को उठा कर एक एक करकर थर्ट फ्लोर तक ले जाते हैं कर दो आते हैं कर दो एक कर दो एक लाद पिस सक में रखते हैं कर दो माने हम कि भाद बाद में बाद आतर मैं सबजी आचुकी है अब आंगे की प्रोसेस अब आपको सर बताएंगे सर अब आंगे क्या करने वालने अपन? अब बस इनके साफ सफाई होगी और जो अच्छे सब्दिया है वो अलग निकाली आती जिसमें कुछ खराब है वो अलग करके इनको बढ़े साफ सफाई करके की कटाई होगी और बस थोड़ी देर बाद से भोजन बनना शुरू होगा ठीक है सर तो अब देखे ये सारी सब्जी आ चुकी है इसमें मेथी है बेगन है और भी बहुत सारी सब्जी आ है तो अब भोजन बननाने के प्रिक्रिया आपके कुछ इतने समयवाद चलोगा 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 परन्तु में एक बात को विशेश रूप से कहना चाहूंगा कि जो भी खाना बनता आप देख रहे हैं उसमें शुद्धता का विशेश रूप से ध्यान रखा जाता है चावल को कम से कम दो से तीन बार अच्छी तरा से धोया जाता है इसी प्रकार सब्जियों के साथ भी दो से तीन बार होने के बार हमें काटा जाता है क्यों आक कर दो से क्यांबर करता ही 9अल jeżeli टोंदेख मिजीं हो विशसरी भीया प्रे souvent इया लिया नहीं आप्रा कि आना चाहिए सारी चीजें चाहिए अच्छी आच्छी कि आजकी इस capita में इक हैंगा है तो यह रएगह है तो जो नहीं अब हैं कि आ उह को जाएंगे जान तो बाहुतिया जान कि का लगोंै। मजा आएगा जान का लोग आनकी हैं कि तक उस पृषज़ बनावाija माँ बनाइगे तो का माँडा है वैक सब्जी ए तुह आगए है और फिर चटनी ऑड़िया कोदी ने वाली डार अ जटा टार निंगा लेंगे है बाद बता है यह मालू ना को क्या अबनाता है अज़ी के फ्लेवर बनता है दुछरा गोशधी भी इसमें वाँ करती है शवाद के ताइजाद ये शेयर के लिए बहुत अच्का है इसलिए अज़ुष्तान में अधिकतर जो मसाले डाले जाते हैं उनके पहीना कही शेयर के पहुत अच्छा परपाउ करता है खरने टेश के अच्छा के पूली अच्छा शीम्न में अच्छान अच्छाद करता है इस जड़ंगग अच्छाद करता है जट生 कम का घट औ्याद किन्हारि खोफ एंडी फ्रहुन मेंगोन कि इभ उन्न जडाओirm यजितो जन्न तर आपी हर दिफ छिनेगीर इट्री इ hijo बोजन बनने की पूरी प्रक्रिया के वाद उसी समय बरतनों को ठीक रुप चद होया जाता है उसके बाद स्टुएंट्स एक एक करकर सारी सब्चियों को गाड़ी में रखते हैं गाड़ी रखने के बाद गाड़ी जाती है विश्णु सरकार के रसुई की में प्लेस पर यहां आने के बाद सर और स्टुएंट मिलकर विश्णु सरकार के रसुई का पूरा सेट अप करते हैं लाइक टेंट लगाना, चद्दर लगाना, सामान को ठीक से रखना, और भी सारी चीज़ें विश्नु सरकार की जसुई की शुरुवात अगवान के नाम से होती है इसलिए सरसुवा सुवा आते सही यहाँ पर अगरपत्ती लगाते हैं और उसके बाद जो भी प्रक्रिया होती है, उसे शुरू करते हैं अगरपत्ती लगने की कुछी समय बाद लोगों की भीड़ भी लगना शुरू हो जाती है विश्नु सरकार की रसुई में खाना खाने के लिए आपको यहाँ आकर पांच रुपे देने पड़ेंगे और आपको प्लेट मिल जाएगी अगर आपके बास पांच रुपे भी नहीं है तब भी आप भूजन ले सकते हैं आपको प्लेट मिल जाएगी जैसे इन अंकल को मिल गई उसके बाद आप भूजन का अनन्द उठा सकते हैं तो आईए कुछ लोगों से पुछते हैं कि विश्नु सरकार की रसुई के भूजन के बारे में उनकी क्या राय है अंकल खाना किसा है? इतना स्वाजिस बनता है कि कई लोग आते हैं जो पैक करवा के खाना ले जाते हैं कि हम अपने सगे संबंदी मित्रों को भी खिलाएंगे तो आईए दोस्तों मैं भी यह खाना टेस्ट करता हूँ और आपको वताता हूँ कि यह खाना के सा है आप अगर इंदोर में रहते हैं संबंदे सटड़े यह खाना करते हैं तो दोस्तों मैंने तो बहुत इंजोई किया विष्ण सरकार की दसोई में तो अब बात करते हैं मनोस सर से जिन्होंने विष्ण सरकार की दसोई शुरू की मनोस सर विष्ण सरकार की दसोई की सुरूवात कहा से हुई कोबिट के बाग मंगने देखा कि बहुत से लोग है जो कोल बुट सुधा है जिससे बोजन है इसे बहुत है तो समाज के अन्य लोगों को जोड़ कर आप सायोग लेकर लेकर लेकि छुबिशी शुरुवात करें जिससे कि लोगों को एक उलब दो सके सर पांच रुपेट काफी कम कोस्त नहीं है इतने में तो आपका चमज प्लेट का कोस्त भी निकलेगा और इतने मतलब अच्छा स्वाजिस भोजन आप उसमें दे रहे हैं सर एक दिन में लगब कितने लोग यहां पर आजाते हैं जो आपका भोजन करते हैं खाते हैं पांच रुपे में पुराविट कर रहे हैं जैसे कि बड़ी-बड़ी सी एंजी अपने और होटल्स क्योंकि पांच रुपे में कहां पोजन विलता है और आप इतना अच्छा स्वाजिस प्रवाइड कर रहे हैं इसमें बुरा जैसा कुछ भी नहीं है अपको चाहते हैं और शेहर के और देश के अन्य हिस्तों में यह चीज़र शुरू हो और इसमें किसी का नुकसान नहीं है तो प्रवाजन ले रहे हैं जो बड़े-बड़े नुखलों में जाके कभी अच्छा बोजन नहीं कर सकते है यह पर पार शुरूर के जोड़े नहीं अच्छा बोड़े कराने का प्राया से सर आप रोटी बेंक के बारे में मुझे को बता रहे हैं क्या आप हमेरे दस्टों के साथ रोटी बेंक की कुछ रीटेर सालजा करेंगे अभी यह सुविधा है यह सफ्ता में एक इन होती है प यह एक उसरे के संपर्ख से लेटिया के मात्यम से जो भी हमसे जुड़ना चाहें तो विष्णु सर्काई की रिचोई में मुझे बहुत मजा आया और मैं आप सबसे लोग से बुचना जाता हूँ किया आप क्या सोचते है रिच्णु सर्काई की रिचोई के बारे मारे सबस्क्राइब कर सकते हैं सबस्क्राइब कर सकते हैं और फेस्बूक इंस्टाग्राम पे जल्दी हम आईडी बनाएंगे जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा सर बहुत बहुत धन्यवाद